अप्रत्याशित रूप से दौसा लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी चुने गए कन्हैयालाल मीणा ने आज सैकड़ों कार्यकर्ताओं और पार्टी के दिग्गज नेताओं के साथ नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल होने के बाद चार बार के विधायक और पूर्व मंत्री कन्हैयालाल मीणा का नाम टिकट की दौड़ में बिल्कुल भी नहीं था। कई भाजपा नेता यहां से टिकट मांग रहे थे, लेकिन सभी को चौंकाते हुए पार्टी ने उन पर विश्वास जताया। मीणा बाहुबली लोकसभा सीट पर पार्टी को किसी ऐसे चेहरे की आवश्यकता थी जिस पर छत्तीस कौम का अटूट विश्वास हो। कन्हैयालाल मीणा इस मामले में खरे उतरे। साफ और बेदाग छवि वाले कन्हैयालाल मीणा अपने कार्यकाल में विवादों से दूर रहे हैं। बीजेपी के कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह नजर आ रहा है। वहीं इस दौरान नामांकन प्रक्रिया के बाद चुनावी रैली निकाली गई, जिसमें स्थानीय लोगों के साथ अनेकों कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। इसके चलते देखा जा रहा है कि कन्हैयालाल मीणा का यह चुनावी सफर आसान नहीं होगा, क्योंकि यहाँ त्रिकोणीय समीकरण देखा जा रहा है। बताया जा रहा है कि कड़ी टक्कर देने के लिए नरेश मीणा भी इस मैदान में उतरे हैं। वैसे तो जातीय समीकरण के मुताबिक कन्हैयालाल मीणा की जीत होना तय है। लंबे समय से कन्हैयालाल मीणा जनता से जुड़े हुए हैं और इसी का परिणाम लोकसभा चुनाव में भी देखने को मिलेगा। भारी संख्या में कन्हैयालाल मीणा को जन समर्थन मिला हुआ है।